Hey guys, welcome back to the our channel the computer spider. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे technical channel the computer spider में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से अपना AdSense account verify कर सकते हैं। अगर आप भी परेशान हैं अपने AdSense account को वेरीफाई करने से, कि आपका भी पिन आपको नहीं मिल रहा है और आपने अपना पिन रिक्वेस्ट किया हुआ है Google AdSense को, बट आपका पिन अभी तक आपके पास नहीं पहुंचा है, तो मैं आपको कुछ tricks बताऊंगा जो मैंने की और जो मैंने पर्सनली करने के बाद मेरा पिन आया और मेरा AdSense account verify हुआ है। तो गाइस मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें, शुरू से लेकर आखिर तक बने रहें, एक भी चीज़ मिस ना करें। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आ गए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है, क्योंकि मैं आपके लिए टिप्स एंड tricks की सारी वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। एथिकल हैकिंग रिलेटेड वीडियो सारी हमारे चैनल पर आपको मिल जाएंगी। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके रखें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. So guys सबसे पहले लॉगिन कर लेता हूँ अपना Google AdSense account. अभी मैंने हाइड कर दिया अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड, और सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए थोड़ा मैं हाइड कर देता हूँ। पहले मैं लॉगिन कर लेता हूँ, लॉगिन करके दिखाता हूँ आपको कि मैंने अभी लास्ट टाइम वेरीफाई किया है अपना अकाउंट, और वेरीफाई कैसे किया है वो मैं आपको बताऊंगा, और आपको क्या करना होगा अपने अकाउंट वेरीफाई के लिए वो भी मैं चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने वेरीफाई कैसे किया। अब ये लॉगिन हो रहा है, थोड़ा वेट कर लेते हैं जब तक लॉगिन होता है। और अब ये हाँ लॉगिन हो गया। लॉगिन होने के बाद इसका जो है फर्स्ट डैशबोर्ड खुलेगा। फर्स्टली डैशबोर्ड खुलने के बाद आपको कुछ चीज़ें इस तरह से दिखाई देंगी। थोड़ा लोड होने में टाइम ले रहा है। हाँ, यहाँ पे आपको पेमेंट वगैरह दिखेगा, जो भी आपके अकाउंट में पेमेंट वगैरह पड़ा होगा। और मैंने इसको हाइड किया है कि किस <laughs> ये मैं दिखाना नहीं चाहता। एंड मैं दिखाऊं आपको, ये जो यहाँ पे डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड पे आपको एक मैसेज दिख जाता है इस जगह पे जहाँ पे परफॉर्मेंस आ रहा है कि आपका जो है एड्रेस वेरीफाई अभी रह रहा है। तो मैंने वेरीफाई कर लिया तो इसलिए मेरा नहीं दिखा रहा। मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने किस तरह से वेरीफाई किया। देखिए नोटिफिकेशंस में जाऊँगा मैं, अगर अभी मेरी नोटिफिकेशंस नहीं पड़ी, प्रीवियस नोटिफिकेशन देख लेता हूँ मैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ रहा है your payments are currently on hold because you have not verified your address. मैंने पहले एड्रेस वेरीफाइड नहीं किया था तो ये इस तरह से लिखा आता था, एक मैसेज आता था नोटिफिकेशन में, बट अभी ये लिखा हुआ आ रहा है नीचे रिजोल्व्ड, यानी कि मैंने जो है वेरीफाई कर लिया है। ये वेरीफाई करने से पहले इस तरह का मैसेज आता था और अब मैंने वेरीफाई कर लिया है तो इसलिए ये रिजॉल्व लिखा हुआ आ रहा है। तो इसी तरह से आपको करना है और ये कैसे होगा मैं आपको बताऊंगा, तो मेरे साथ बने रहें। देखिए फर्स्टली आपको क्या करना होगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, जिस तरह से मैंने आपको दिखाया अपना अकाउंट वेरीफाई, आपको सबसे पहले अपने अकाउंट में लॉगिन करके साइन इन करके, साइन इन करने के बाद अपना अकाउंट लॉगिन कर लें। जैसे वहाँ पे एक एड्रेस का ऑप्शन आता है, आपको अपना एड्रेस और नाम वगैरह डालना होता है, तो आपको अपना एड्रेस और नाम एक पैटर्न में डालना है। आपको सबसे पहले अपना जो नाम है AdSense account का वो नाम डालना है जो पैन कार्ड में आपका नाम है। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, अगर पैन कार्ड नहीं है तो कोई भी जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपके पास है, आधार कार्ड या कोई आईडी, वो नाम आपको डालना है, ठीक है। उसके बाद आपको वो फ़ोन नंबर उसके अंदर डालना है जो आपका अवेलेबल हो, यानी कि जो ट्वेंटी फोर सेवन आपका फ़ोन आपके पास हो। तो ये मैं आपको एक एड्रेस का पैटर्न बताऊंगा। अब आती बात एड्रेस डालने की बात कि एड्रेस आपको किस तरह से डालना है। तो ये एड्रेस मैं आपको डाल के दिखा दूंगा, मतलब राइट करके इसमें टाइप करके कि आप किस तरह से डालेंगे। तो तीन चीज़ें हैं। फर्स्ट मैंने आपको बताया कि आपको नाम का ध्यान रखना है, सेकंड मोबाइल नंबर का ध्यान रखना है, थर्ड एड्रेस का ध्यान रखना है। जब आप ये तीनों चीज़ें प्रॉपरली डालोगे अपने AdSense account में तो आपको ये जो आपका AdSense पिन आने वाला है वो बहुत जल्दी आएगा, जिससे आप अपना अकाउंट वेरीफाई करने में जो आपको प्रॉब्लम हो रही है उन प्रॉब्लम का फेस नहीं करना पड़ेगा आपको। तो जो नेम होगा आपका ओरिजिनल होना चाहिए AdSense account का, जो आप अपने आईडी वगैरह में यूज़ करते हैं। जो एड्रेस है वो भी प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। एड्रेस डालने के लिए देखो मैं आपको बता दूं, जैसे ये अभी मैंने एबीसी डाला, जो नाम है नाम के बाद फिर मैंने डाला जैसे कोई भी आपका होम नंबर हो सकता है। होम नंबर डालने के बाद आप लिखें अपना एड्रेस, जैसे मैं डाल देता हूँ वसंत विहार दिल्ली, देन डैश लगाओ, उसके बाद जो पिन कोड होगा आपके एरिया का वो डालें। देन उसके बाद एक जो मैंने किया, ये जनरली लोग नहीं करते हैं, एड्रेस बस यहीं पे इतना कंप्लीट करके छोड़ देते हैं, बट मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे प्लस नाइन वन करके अपना फ़ोन नंबर लिखा। फ़ोन नंबर लिखने का फ़ायदा ये हुआ कि जब आपको जो पोस्ट ऑफिस से वो आता है कार्ड, सॉरी लेटर जब आता है तो उसको ढूंढने में आसानी होती है, क्योंकि आपका नंबर उस पर लिखा होता है। तो जब आपको पोस्टमैन देखेगा, वो आपके घर वगैरह जाएगा और आपका घर या मिलेगा नहीं तो वो आपको कॉल कर सकेगा। तो ये मैं इसको थोड़ा नीचे कर देता हूँ, एक पैटर्न बना देता हूँ। ये रहा, पहले आप नंबर लिखेंगे अपना होम नंबर, देन एड्रेस डालेंगे, देन उसके बाद अपना जो आपका पिन कोड होगा वो डालेंगे, उसके बाद फिर अपना मोबाइल नंबर ज़रूर डालेंगे। तो मोबाइल नंबर डालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पोस्टमैन जब आएगा आपका घर नहीं मिलेगा और उस पर फ़ोन नंबर लिखा नहीं होगा तो वो किस तरह से पता लगाएगा। वो वापस ले जाएंगे, क्योंकि वो होता है गवर्नमेंट जॉब पे और वो बहुत आलसी होते हैं, तो वो वापस लेके चले जाते हैं और वो अनडिलीवर्ड कर देते हैं, फिर उसको लिखा लिख देते हैं कि एड्रेस नॉट फाउंड. उनको कुछ नहीं करना, <laughs> उनका तो कुछ बिगड़ ही नहीं रहा है, बिगड़ेगा तो हमारा। तो इसलिए आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप एड्रेस के बाद अपना फ़ोन नंबर डालें। ये मेन चीज़ है इसमें कि आप अपना ओरिजिनल नेम डालें और एड्रेस के बाद अपना फ़ोन नंबर डालें।
अब अभी दो चीज़ आपने कर दी, जैसे ही आपको 15 डेज़ हो जाते हैं और 15 डेज़ के बाद, मतलब 15 डेज़ आपको हो गए और 15 डेज़ तक आपका पिन नहीं आया है, तो आप 15 डेज़ के बाद अपने near by post office visit करें और वहाँ पे जाके चेक करें कि आपके नाम से कोई पार्सल आया है क्या। अगर आया होगा वो चेक करके बता देंगे नहीं आया है, लेकिन 15 डेज़ तक तो आप वेट करें घर पे ही कि घर पे आ जाए शायद। अगर 15 डेज़ के बाद घर पे नहीं आता है तो आप 15 डेज़ के बाद पोस्ट ऑफिस विज़िट करें और आ, मैं बोल रहा हूँ आपकी आपको कि हर एक दो दिन बाद विज़िट करते रहें, क्योंकि पोस्ट ऑफिस वाले बहुत हरामी होते हैं, <laughs> वो डिलीवर नहीं करते, मतलब उनके यहाँ पे पड़ा रहता है पार्सल आया हुआ, बट <laughs> जो गाँव वगैरह में जो लोग रहते हैं उनको डिलीवर कर, डिलीवरी करने में प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए वो डिलीवर नहीं करते। तो गाइज़ ये थी मेरी आज की तीन ट्रिक। तीनों ट्रिक में अगर आपको कोई भी चीज़ पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और दूसरों का भी ध्यान रखें। All the best, keep learning, keep watching. Thank you and thank you so much.